गुजात के वडूद्रा में फिर एक बार हिंदू धर्म के शध्धालूं की भावना आहत हो ऐसी तस्वीरे सामने आई हैं, जिस पर सवाल उठना लाजमी है. हिंदू धर्म में कई धर्मीक तयोहारों को शध्धा और आस्था के साथ मनाया जाता है. उन्ही में से एक तयोहार है दशामा का, जिसमें दस-दस दिनों तक उपवास कर महिलाएं और पुरुष मादशामा की आराधना करते हैं. तस दिनों तक दशामा की प्रतीमा की पूझा कर उनका वसर्जन करते हैं और वसर्जन के कई दिनों के बाद अगर इस तरह की तस्वीरे सामने आए तो त्योहारों के सेलिब्रेशन पर और भक्तों की धार्विक आस्था पर ठेस लगती है। कि प्रतीमाए सही धंग से वसर्जन ही नहीं हो पाई। इतना ही नहीं जो वसर्जन हुई भी वो भी अब ऐसी हालत में है कि उन्हें दफनाने की जरुरत पड़ रही है। कि आम चुझे तमारू? क्या वड माधी जो? आसू करता था तमें मूर्थी के लिए जेता था? विसर्जन के दपनाव दा था था था? अने को ना आदेश था मूर्थी माटे ना? कोई साहेब कयो? कमिस्नर? कमिस्नर आदेश आपयो? कोई विसर्जन करावानुचे? कोई विसर्जन करावानुचे? भगवान ने यहांती था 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 र voices बंदावानुचे? तो महा मातादी का स्विबिंग पूल माल के दा था था कुद्रिम दाड़ावानुचे? इन प्रतिमाओं के नदी तालाब में विसरजन की बजाए उन्हें जमीन में गाडने पर कई तरह के सवाल उठे समाजिक कारेकरता स्वेजल व्यास और यूद कॉंगरस अध्यक्ष पवन गुपता ने इस पर सरकार और वडुद्रा महानगर पालिका को खूब खरी खोटी सुनाई है वडुद्रामा हरनी विस्तार मा जया कुत्रीम तरडव बनायोतु दस्वामा माताजी ना विसरजन माटे ए माताजी नी मुर्तियो ते आथी लएने वड नंबर 4 ना पाच्छाणी नी भाग संगम पासे वड नंबर 4 ना कॉमन प्लोट मा कॉमन प्लोट नी अंदर खालो को दिन दफनावता था अपना माताजी मुस्लिम थाई गया चे यहलोको दफनावे चे यह दफनावन आरपन आज कॉर्परेशन कोई पकडिव तुमारा भई पवन है पकडिव रात्रे अन्य आ जो पवन ना होत तो आ सक्सेस था तो आओ कई सुधी थाई आओ कई सुधी पवन ने बिजे दिवास बुली जवाई चे का बगवान कैया विशर्दन करिया है बगवान नी सुधी आलाच चे अवरी ते कच्रा ना ढगला बने नहीं ची तै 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 आओ पवन ने ना पकड़ा होत तो माताजी ने दफनाई दिधा होत अजे माताजी माटे इटलू ल अंधिर मा विशर्दन करी राच आ हिंदु युवानों बेगा तहीने के भई धर्म माटे बोलू पड़ लड़ू पड़ पड़ चे पना सवेव लागे चे रात रेपन पहला बोट माँ करियो पिला माँ करियो फेलियर करियो आकको वड़ोदरा डुबाडियो ये जे माता कारियो बेसे एच चता एव ओड़ ओफिस नी पाचर ज्यां आख्रा वड़ ओफिस नों कच्छो ठलवा तो होए एवी जग्या उपर अर्दी राते खालो खोदीने माता जीने त्या नाखवानों काम करता था आज सरकार चोर सरकार थे गई जे केम के हर्स संग्वी पबलि अर्दी राते चोरो नी जेम माता जीने खालो का दीने अने यहां नाखवानों कृत्य करी रहा था आतो मने उलागे छे कि गनपदी बापा है मने इस थड़ पर अचानक मुकली आपयो कारान कि जे व्यथा ने जे परिस्तिती दसा मानी थाई बापा नाथी चाहता कि एमनी परिस्तिती ना अनुबव ना करवा पड़ एना माटे अमने जागरूत कईन मुकली हो कि मारी माने ही बचाओ अने मारा तेवार आई रहा जे मारा माटे पन कई करो एवी अमने सत बुद्धी आपी ने स्थड़े मुकली हो अने आ कोर्पोरेसन अने अ अधिकारियो जे हिं अने अने आउनार दिवसों मा गणपती आवे जेन आ परिसीती कायम रही तो दज़ज वड़ ओफीसों माने बदल जोनों मा तपली दाव मंड़ना छोकराओ करे तो नवाई नहीं यहाँ एक सवाल यह उठता है कि धर्म और त्योहारों को मनाने की खोड में हम कहीं ठगवान के साथ अन्याय तो नहीं कर रहे हैं गणेश उत्सव हो या कोई भी उत्सव धर्म और आस्था का विशे है लेकिन अब उस आस्था को इतना बड़ा स्वरूप दे दिया गया है कि हजारों की संख्या में गणेश पतिमाए बराजमान होने लगी है एक ही गणेश पंडाल में एक से जादा गणेश पतिमाए आपने जरूर देखी होगी हर घर घर गणेश पतिमाए स्थापित होने लगी है क्या इतनी सारी गणेश पतिमाओं की स्थापना की जरूरत है क्या हम हमारी सोसाइटी में या आसपास रखी गई गणेश पतिमा की दस दिन तक पूजा नहीं कर सकते क्या हम हमारे घर में रखे हुए गणेश जी की ही दस दिनों तक उसी श्रधा के साथ पूजा नहीं कर सकते जिनके विसर्जिन की जरुवत ही ना पड़े और अगर स्थापना करनी ही है तो इको फ्रेंडली मिट्टी की गणेश पतीमा स्थापित कर क्या घर में ही विसर्जन नहीं किया जा सकता अगर इन सवालों के जवाब आप हां में दे सकते हैं तो शायद ऐसी दिल दहलाने वाली और दिल दुखाने वाली तस्वीरे शायद कम हो सकती है